जीनियस फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपकी फेवरेट चैनल bodhi tree में। दोस्तों आज हम कक्षा 12 का इंग्लिश का सेकेंड लैंग्वेज का Question Paper solve करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं जो बोर्ड का पेपर है वो मैं सॉल्व करने वाला हूँ और ये आपके लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है। सो now let's start. पूरा वीडियो देखना होगा, दो पार्ट में आपको शेयर करूँगा, बराबर। पहला हमारा सेक्शन है, इसमें हमको बताना है कि ये वाक्य सही है या गलत। पहला है सक्सेस नेवर चेंज वॉल्ट, सफलता ने कभी भी वॉल्ट को बदला नहीं, उनमें बद, कोई बदलाव नहीं आया, तो ये सत्य है। वॉल्ट डिज्नी वाला जो पार्ट है हमारा वो। दूसरा है ants never work in team, चींटियाँ कभी भी टीम में काम नहीं करती, तो ये गलत है, वो टीम में काम करती है। According to Helen Keller, honest sweat and persistent toil bring happiness to workers. Helen Keller वाला जो पार्ट है उसमें से ये लिया गया है। हेलन केलर कहती है कि ईमानदारी से बहाया गया पसीना, टॉयल यानी हार्ड वर्क, ये जो है मजदूरों के जीवन में प्रशंसा, खुशी लाती है। तो ये दोस्तों गलत है। उनका मानना है कि जो मजदूर है मेहनत करते लेकिन उसका बदला उनको कुछ भी नहीं मिलता, तो ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है। Doctor Kamble said that there was no sure cure for Nana's mental disorder. Doctor Kamble का कहना था कि नाना की जो बीमारी थी उसका कोई भी परफेक्ट इलाज नहीं था, तो ये सत्य है। ये जो हमारा जो टॉपिक नंबर 4 है एडजस्टमेंट, उसमें से लिया गया है ये। अब इस तरह के ट्रू और फॉल्स के लिए आपको दोस्तों किताब पढ़ना बहुत ही जरूरी है, किताब अवश्य पढ़िएगा। नेक्स्ट है फाइंड द नियरेस्ट मीनिंग, सबसे करीबी अर्थ। ड्रेडफुल का मतलब होता है भयानक, डरावना, तो इसका ये होगा हॉरिबल, बराबर। टायर्ड का मतलब हुआ है थका हुआ। डोमेस्टिकेट, डोमेस्टिक का मतलब होता है पालतू, और डोमेस्टिकेट यानी पालतू बनाना, बराबर। तो इसका समानार्थी होगा टैम, टैम यानी पालना होता है, टैम यानी भी पालना, यानी पालतू बनाना। डिस्ट्रॉय का मतलब होता है टू र्यून, बर्बाद करना। मैं एक्स्ट्रा भी आपको बर्बाद बताता देता हूं ताकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। क्विबलिंग, क्विबलिंग यानी लगातार झगड़ा करने वाला, तो इसका होगा आर्ग्यूमेंट करने वाला, आर्ग्यूइंग, ये इसका अर्थ है। इरिटेटिंग यानी चिड़चिड़ा वाला, चिड़चिड़ापन। क्वारल यानी झगड़ना, ओके, ये अर्थ है, मैंने लिख दिए, लिख के तैयार करिएगा। नेक्स्ट है select the most appropriate language function from the bracket and write them against the given sentence.
तो पहला है we use to play outdoor games instead of playing with mobile phones. हम आ, मोबाइल फोन पे खेलने के बदले आउटडोर गेम्स खेला करते थे। तो ये यूज टू ये क्या दिखाता है? भूतकाल की आदत, habitual action in the past. ये हमारा नंबर वन हुआ। Okay, the child wanted to buy the same toy as was displayed in the shop. बच्चा वही खिलौना खरीदना चाहता था जो डिस्प्ले में बताया गया था। तो यहां पे क्या बताया गया है? यहां तो दोस्तों इसमें से कुछ नहीं बता रहा है। टॉकिंग अबाउट थिंग आना चाहिए, पर्सन नहीं। हम्म, ये पर्सन के बदले दोस्तों थिंग आना चाहिए, किसी चीज के संदर्भ बात करें, हम टॉय के बारे में बात करें, ये ज्यादा सुटेबल रहेगा। वन शुड, शुड यानी का मतलब होता है चाहिए। तो यहां पे दोस्तों हम क्या कर रहे हैं? सलाह दे रहे हैं, तो ये क्या हो जाता है? एडवाइस। ओके, नेक्स्ट है select and write the most appropriate response. I want to buy smartphone for my father, expressing result. तो रिजल्ट वाला जो वाक्य होता है इसमें टू आता है, बराबर, और सो that ये भी आता है, ये रिजल्ट के लिए, तो ये वाला आ जाएगा। But it's too costly for you to buy, ये हमारा आंसर है। फिर how was Roshni drama yesterday, Roshni का ड्रामा कैसा था? तो यहां पे बोला संपोजिशन, तो सपोजिशन में दोस्तों आता है एज if. एज इफ का मतलब होता है जैसे कि। इसके बाद आता है एज इफ के बाद सर्वनाम, फिर उसके बाद आता है वेयर। ये आप लोग याद रखना, सर्वनाम यानी प्रोनाउन, नाउन के बदले जो आता है उसको बोलते हैं हम प्रोनाउन। तो देखो she acted as if she were a real actress, ये हमारा आंसर है। जो आपको टिप्स बता रहा हूं याद रखना। ये पूरा जो टॉपिक है दोस्तों, ये आइडेंटिफिकेशन ऑफ द फंक्शन, इसकी 12 मार्क्स का ये है, यानी it is very very important. इसका जो लिंक है मैं शेयर करने वाला हूं डिस्क्रिप्शन में, और इस नई नई में बाय मिस्टेक अगर मैं मिस कर जाऊं तो आपको ये पूरा वीडियो अवश्य देखना चाहिए। नेक्स्ट है passenger when will the Gujarat mail arrive, Gujarat mail कब आएगी? एक्सप्रेसिंग एडवाइस, सलाह देना है। तो the train is late today, ये तो कोई सलाह की बात नहीं। I don't know, मुझे नहीं मालूम, विद इन ये भी नहीं। You had better go and ask in the inquiry office, ये हमारा आंसर है। बोले बेहतर होगा कि आप जाकर इंक्वायरी ऑफिस में पूछे। Manager why didn't you attend the last meeting, giving reason, तुमने पिछली मीटिंग क्यों अटेंड नहीं की? तो sorry sir I forget the meet time of the meeting, ये भी सुटेबल नहीं है। Sir I was not present in the office, मैं ऑफिस में प्रेजेंट नहीं था। Since I was busy with the next project I didn't attend the meeting, ये हमारा सही है। इसमें जो सिंस शब्द है ये रीजन दर्शा रहा है। ये दो वाला जो होता है ये क्या दर्शाता है? कॉन्ट्रास्ट।
बराबर। तो हमारा आंसर है ये थ्री सी वाला, यानी ये हमारा सी आंसर है। नेक्स्ट है select and write the most appropriate question to get the underlined words phrases as their answers. इन्हें वाक्य दिया, इस पे से हमको प्रश्न बनाना है। तो ये आप कब कर सकते हो, जब आपका जो वाक्य है इसका अर्थ आपके दिमाग में क्लियर हो। तो मैं इसका ट्रांसलेशन बता रहा हूं। Due to his laziness Rajni lost the chance of promotion. Laziness यानी आलस, लेजी का मतलब होता है आलसी और लेजीनेस का मतलब होता है आलस्य, बराबर। तो आलस के कारण रजनीश ने, रजनी का जो चांस था प्रमोशन का वो खो गया। तो यहां पे क्या बताया, कारण, कारण बताया गया। तो कारण यानी इसमें किसमें वाई से प्रश्न शुरू होगा, क्यों चली गई, क्यों उसका प्रमोशन का चांस चला गया, बराबर। तो देखिए वाई वाले दो है, अब यहां कंफ्यूजन हो गया, तो इसमें सही कौन सा है। तो देखिए सिंपल पास्ट का सेंटेंस है। सिंपल पास्ट में इंट्रोगेटिव बनाने के लिए कर्ता के बाद डीड आता है, तो डीड वाला कौन सा है हमारा, ये, ये हमारा सही आंसर है। मैं आपको एकदम परफेक्ट टिप बता रहा हूं। अब इसका प्रश्न भी पढ़ लीजिए। Why did Rajni lose the chance of promotion? Rajni का प्रमोशन का चांस क्यों चला गया, ये इसका सही आंसर है। Rakesh gifted a watch to his sister on Rakshabandhan. Rakesh ने अपनी बहन को रक्षाबंधन पर एक वॉच दी। तो अपने पूछो राकेश ने रक्षाबंधन पर अपनी बहन को क्या दिया, तो वॉट से हमारा प्रश्न शुरू होगा। तो वॉट वाला यही है, अकेला माई का लाल, देख लीजिए। What did Rakesh gift to his sister on Rakshabandhan. Okay, next देखिए, Mount Abu is 200 kilometre away from Ahmedabad. Mount Abu Ahmedabad से 200 किलोमीटर दूर है। तो हमारा प्रश्न होगा माउंट आबू अहमदाबाद से कितनी दूर है, तो कितनी दूर के लिए आता है how far. How far वाला ये रहा हमारा, how far is Mount Abu from Ahmedabad. We should go for a walk in nature for relaxation. हमें रिलैक्स, हमें रिलैक्सेशन के लिए प्रकृति में वॉक के लिए जाना चाहिए। तो प्रश्न होगा हमें किसके लिए जाना चाहिए या क्यों जाना चाहिए, तो ये हमारा परफेक्ट आंसर होगा। Why should we go in nature. No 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 sorry, I am sorry, in nature यहां प्लेस की बात हो रही है, प्लेस स्थान की, तो ये वेयर से शुरू होगा। I am sorry, extremely sorry, ये हमारा आंसर होगा। Where should we go for relaxation, हमें रिलैक्सेशन के लिए कहां जाना चाहिए, तो आपका उत्तर होगा in nature.
अब सेक्शन बी है, read the extract and answer the questions. Customer service representative, can you install love? क्या आप लव को इंस्टॉल कर सकते हो? कस्टमर कहता है आई कैन डू दैट, मैं ये कर सकता हूं। I am not very technical but I think I am ready to install now. कहता मैं ज्यादा टेक्निकल नहीं हूं लेकिन मुझे लग रहा है कि मैं अभी उसको इंस्टॉल करने के लिए तैयार हूं। What do I do first, पहले मैं क्या करूं? तो कस्टमर सर्विस रिप्रेजेंटेटिव कहता है the first step is to open your heart, पहला अपना दिल खोलो। Have you located your heart, क्या तुम्हें तुम्हारा हार्ट मिल गया? तो कस्टमर कहता है यस आई हैव, हाँ मुझे मिल गया है। But there are several programs running now, right now, लेकिन बहुत से प्रोग्राम्स चल रहे हैं। Customer service representative, what programs are running ma'am, कौन कौन से प्रोग्राम चल रहे हैं? तो कस्टमर कहता है past hurt extension. Past hurt यानी भूतकाल का जो घाव है, मनुष्य के जो भूतकाल की जो किसी ने उसको चोट पहुंचाई वो भूलता नहीं है, तो उसको बोलते हैं पास्ट हर्ट। लो एस्टीम यानी नीचा आत्मसम्मान, ग्रज यानी किसी के प्रति घृणा का भाव, रिसेंटमेंट यानी रिपल्सन, किसी के प्रति आ, मतलब हम कह सकते हैं किसी को इग्नोर करने वाली भावना। What is the first install step to install love, यानी लव को इंस्टॉल करने का पहला स्टेप क्या है? तो देखिए the first step to install love is to open her heart. क्या है? उसका हार्ट ओपन करना, ये उसका पहला रास्ता है। What programs are running in the heart of the consumer, customer, sorry, customer के हार्ट में कौन कौन से प्रोग्राम चल रहे हैं? तो the programs past hurt extension, low esteem extension, grudge extension, resentment extensions are running in the heart of the customer. Okay, next है my brother Walt is no more, मेरा भाई वॉल्ट अब इस दुनिया में नहीं है। Yet his influence lingers like a living presence over the studio where he turned out the cartoons, nature films and feature movies. लेकिन उसका जो इन्फ्लुएंस है, इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभाव, अभी भी स्टूडियो में प्रेजेंस है यानी उपस्थित है, जहां पे उसने कार्टून्स, नेचर फिल्म्स और फीचर मूवीज बनाई थी। Even now, as I walk around the studio crew, I half expect to encounter, encounter that tall country boy figure, head bowed in thought about some new project. अभी भी अगर मैं स्टूडियो में घूमूं तो मुझे ऐसा लगता है मेरी कि वो लंबा सा देहाती सा लड़का सिर झुका करके किसी प्रोजेक्ट पे सोचता हुआ मुझे मिल जाएगा, यानी वो उसकी भाई की बात कर रहा है। What was so much the driving force behind all we did from making movies to building Disneyland. तो वॉल्ट क्या था? ड्राइविंग फोर्स था। ड्राइविंग फोर्स यानी प्रेरक बल।
हमने जो कुछ भी किया, हमने मूवीज बनाई, डिज्नीलैंड बनाई, उसके पीछे का मुख्य प्रेरक बल कौन था? Walt. Describe Walt's look at as mentioned here by his brother Roy Disney. तो रॉय डिज्नी ने जो वॉल्ट का जो लुक का वर्णन किया है वो आप बताइए। तो according to Walt brother Roy Disney, Walt look tall country boy figure. Walt कैसा था? लंबा और कंट्री बॉय फिगर था उसका, देहाती प्रकार का व्यक्ति था। Who was the source of inspiration in the studio according to Roy? Roy के अनुसार प्रेरणा का स्रोत कौन था स्टूडियो में? तो according to Roy, his brother Walt was the source of inspiration in studio. उसका भाई वॉल्ट प्रेरणा का मुख्य स्रोत था। नेक्स्ट है, mind, emotions and body are closely interlinked and always work together. हमारा मन, भावनाएं, शरीर एक दूसरे से जुड़ी होती है और ये एक साथ काम करती है। It helps you distinguish, distinguish them more clearly if you try to understand them separately. आप इनको डिस्टिंग्विश यानी अलग-अलग कर सकते हैं अगर आप इनको सेपरेटली अलग-अलग समझ सकें। Your mental capacities are your abilities to concentrate, to take in new information, to remember old and new information, and to be in a position to think logically. Mental मानसिक कैपेसिटी का मतलब होता है कि आपकी कंसंट्रेट यानी ध्यान लगाने की क्षमता, नए इंफॉर्मेशन ग्रहण करने की क्षमता, पुरानी इंफॉर्मेशन को याद करने की क्षमता, ये आपके उसमें आता है। What three things are closely connected? कौन सी तीन चीजें क्लोजली कनेक्टेड है, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं? तो चीजें क्या क्या है? तो mind, emotions and body are closely connected. What enables you to think logically? कौन सी चीज है जो आपको लॉजिकली सोचने के लिए समर्थ बनाती है? तो our mental capacities, हमारी जो मानसिक क्षमता है, enables us to think logically, ये हमें लॉजिकली सोचने के लिए, अ, समर्थ बनाती है। नेक्स्ट है, put on some music you like and dance through the room. आपको जो पसंद हो म्यूजिक चालू कीजिए और कमरे में नाचिए। This creative activity exercise the right side of the brain and helps rebalance your brain. ये जो क्रिएटिव एक्टिविटी है, इससे आपका मगज का जो राइट साइड है ब्रेन का, उसकी एक्सरसाइज होती है और आप अपने ब्रेन को रीबैलेंस कर सकते हैं। Now get a fish tank and watch the fish swim around languidly. अब जो फिश टैंक जिसमें मछलियां रखते हैं, उसमें मछलियों को तैरते हुए देखिए। This allows your mind to calm down. ऐसा करने से आपका जो मन है वो शांत हो जाता है। Write down all your worries, अपनी सारी चिंताएं जो समस्या उनको लिखिए। Putting them on a piece of paper gets them out of your head. उनको कागज पे लिखने से वो आपके दिमाग के बाहर हो जाती है।
Okay, what exercise the right side of the brain? कौन सी चीज ब्रेन के राइट साइड को एक्सरसाइज कराती है? तो listening music and dancing through the room exercise the right side of the brain. बस संगीत सुनना, डांस करना, इससे हमारा जो ब्रेन है उसका राइट साइड की एक्सरसाइज होती है। How can one get rid of worries? कोई व्यक्ति चिंताओं से कैसे मुक्त हो सकता है? तो one can get rid of worries by writing down them on a piece of paper. उनको कागज पर लिख करके व्यक्ति चिंताओं से मुक्त हो सकता है। Okay, Uh, such behavior showing the adeptness of ants has been noticed and studied by many. Adeptness यानी कुशलता हम कह सकते हैं। चींटियों का ऐसा जो बिहेवियर, व्यवहार है, वो चींटियों की कुशलता को दर्शाता है, जिसको बहुत से लोगों ने स्टडी किया है। Now science has discovered some things about ant life which seems to show that the intelligence of these tiny creatures is very close to human intelligence. अब साइंस ने कुछ चीजें डिस्कस, अ, खोजी हैं, अ, चींटियों के जीवन के बारे में, जो बताती है कि उनका जो इंटेलिजेंस है ये मनुष्य के इंटेलिजेंस जितना ही है। Not all scientist concede to this view, but you may look at some of these facts and form your own opinion. सभी साइंटिस्ट इस बात से सहमत नहीं है, लेकिन जब अब अगर आप उसको देखते हो <clears throat> तो आप अपना खुद का एक ओपिनियन बना सकते हो। Uh, what type of behaviour of ants has been notice and studied? किस प्रकार का जो चींटियों का व्यवहार है इसको नोटिस किया गया, अध्ययन किया गया। तो the adeptness of ants has been notice and studied by many. चींटियों की जो एडेप्टनेस है, जो कुशलता है, बहुत से लोगों ने नोटिस की है, उसका अध्ययन किया है। What has science discovered about ant life? वैज्ञानिकों ने चींटियों के जीवन के बारे में क्या खोजा है? तो science has discovered about ant life that the intelligence of this tiny creature is very close to human intelligence. कि ये छोटे जीवों का जो इंटेलिजेंस है मनुष्य के इंटेलिजेंस के काफी करीब है। शॉर्ट नोट लिखनी है। ड्राइवर आंट्स, ये बहुत खतरनाक चींटियाँ होती हैं। ये चींटियाँ इतनी खतरनाक होती है दोस्तों कि इनका पूरा झुंड जो है, ये अगर इसके रास्ते में शेर आ जाए तो शेर को खा लेती है, टाइगर आ जाए तो टाइगर को खा लेती है। ये जब दक्षिण अफ्रीका के जंग, जंगलों में किसी गाँव में हमला करती है तो वहाँ के लोग अपना घर बार छोड़ करके भाग जाते हैं और वापस आके हैं तो उनकी मुर्गियाँ, बकरियाँ, घर में रहने वाले कॉकरोच वगैरह को सब ये चींटियाँ खा चुकी होती है। ओके, तो इसके बारे में है, इस पे मैंने वीडियो भी बनाया। हमारी एक चैनल है दोस्तों फैक्ट फाइंडर, उसमें मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है।
तो देखिए driver ants, there are many types of ants in different countries. अलग अलग देशों में अलग अलग बहुत प्रकार की चींटियां होती है। Its study is also a very tough work, उनकी स्टडी बहुत टफ वर्क होता है। The most dangerous and ferocious kind of ants are the driver ants of Africa. सबसे खतरनाक और डरावनी जो चींटियां हैं वो कौन सी है? ड्राइवर एंट्स जो अफ्रीका की होती हैं। They are not only blind but also have a fixed homes. भी सिर्फ अंधी नहीं होती, उनका घर भी फिक्स नहीं होता है। ये मतलब क्या होता है, ये पूरा इनका झुंड होता है हजारों के समूह में। ये किसी पेड़ का जो खोखला तना उसमें छिपी रहती है और रात को निकलती है। It means they are always on the move, ये हमेशा चलती रहती है। Even the large animals like elephants, tigers live in fear of them. हाथी, टाइगर जैसे जो प्राणी है वो भी इनसे डर से खौफ खाते हैं। Because they eat anything that comes in their way, क्योंकि इनके रास्ते में आने वाली हर चीज को वो खा लेती है। Even a python unable to move after swallowing its prey becomes the food of driver ants. जैसे मान लो किसी अजगर ने किसी प्राणी को खा लिया है, स्वेलो यानी निगलना, प्रे का मतलब होता है शिकार, और वो मुंह नहीं कर पा रहा है, तो ये चींटियां उसको भी खा लेती है, उस अजगर को भी खा लेती है और उसके पेट में जो शिकार रहता है उसको भी खा लेती है। According to Africans they eat babies too, वो बच्चों तक को खा लेती है। If the driver ants enter the house its residents have to flee into the forest. अगर ड्राइवर चींटियां घर में घुस आए तो वहां के जो निवासी है उनको घर छोड़ जंग के जंगल में भाग जाना पड़ता है। नेक्स्ट है bonding between Nana and Nani. नाना नानी के बीच में कैसा बॉन्डिंग था वो बताना है। तो पॉइंट से how old was Nana, नाना की उम्र क्या थी। How long had Nana and Nani been together, कितने समय वो साथ में रहे। How did Nana behave with Nani, नाना कैसा व्यवहार करते थे। What change came in Nana after Nani's death, नाना की ओ सॉरी नानी की मृत्यु के बाद नाना में क्या बदलाव आए। What did doctor say about Nana illness, doctor ने नाना की बीमारी के बारे में क्या कहा। तो the relation between Nana and Nani is described beautifully in the adjustment, ये जो टॉपिक है हमारा। During their about 50 years marriage life we find deep love and bonding between them, उनमें गहरा प्यार देखने को मिलता है। The author and his brother were their daughter sons, जो लेखक है और उसके भाई ये इनके मतलब पुत्री के बेटे थे। The author's mother had problem with marriage life, so Nani fought with her daughter. जो यानी लेखक की माता, ये जो पाठ है लिखा है गुलजार ने, बहुत ही लाजवाब आदमी, फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े लेखक हैं और ये कई फिल्में भी इन्होंने डायरेक्ट की है।
तो आ, ये जो थी गुलजार की माता, लेखक की माता, उनको ये जो मैरिज लाइफ थी वो डिस्टर्ब हो गई थी, इसलिए जो नानी थी वो अपनी वो अपनी बेटी से लड़ती थी। She also took her grandchildren who lived at their maternal home thereafter. वो अपने दोनों पपोत्रों को, पोत्रों को लेकर के अपने घर चली आई और वे बाद में वहीं रहे। After death of Nani, Nana was suffering from dissociative personality disorder and was morphing into Nani with his wife any time. तो नानी की मृत्यु के बाद नाना जो थे, ये एक बीमारी होती है, मेंटल डिजीज है, डिसएसोसिएटिव पर्सनालिटी, व्यक्ति कुछ और ही समझता है अपने आप को और उनको ऐसा लगता है वो अपने आप को नानी से मॉर्फिंग कर रहे थे, वो नानी बन गए थे। During that period he acted as if he were Nani and did all activities the same as Nani did when he when alive. वो अपने आप को नानी मानते थे और वो वैसी एक्टिविटी करते जैसी नानी करती थी। This intensity of love can also be seen at the end when the author reached Nana's room and got shocked by watching him in Nani's cloth. ये इंटेंसिटी लेखक ने भी देखी जब वो अंत में स्टोरी के एंड में रूम में जाते हुए देखा है कि पलंग पे जो नाना थे वो नानी के कपड़े पहने हुए थे। तीसरी शॉर्ट नोट है हमारी, screen exercise and technique of anticipating success. How is the life of the people in this modern age? Modern age में लोगों का जीवन कैसा हो गया है? What stop the people think clearly? कौन सी चीज है जो लोगों को स्पष्ट ढंग से सोचने से रोकती है? What are simple steps to do screen exercise? Screen exercise करने के सिंपल स्टेप्स क्या है? What steps should we follow for anticipating success technique? Success technique के लिए हमको क्या करना चाहिए? तो when the emotion takes you over, you are unable to think properly and decide unwisely. जब इमोशंस, भावनाएं आप पे हावी हो जाती है तो आदमी या आप सही ढंग से नहीं सोच पाते और सही ढंग से निर्णय नहीं ले पाते। ड्यूरिंग दिस डिसएडवांटेजेस सिचुएशन, ये जो इस तरह की सिचुएशन है, the skin exercise help you to detach from where you are. इस एक्सरसाइज से आप जो भी है उससे डिटेच हो जाते हैं, अलग। Then you will have a new perspective on your stress causing problem. तो आपकी जो समस्या उस पर आपका नए ढंग से विचार जाता है। This enables you to think more calmly. इसमें आप बहुत और भी शांतिपूर्वक सोचने लगते हैं। Its process is quite simple. इसका तरीका बहुत ही सिंपल है। Close your eyes and think about stress causing situation. आंखें बंद करो और जो स्ट्रेस से जो सिचुएशन पैदा करा उस पर सोचो। Now imagine yourself watching a film on screen and replace yourself with <clears throat> imagination Of other character in your place. यानी ऐसा देखिए कि आप सिनेमा देख रहे हैं एक स्क्रीन पर जहां पे आपके बदले दूसरा व्यक्ति है जो आपकी पोजीशन में है। Now as an outside observer think about the advice you wish to give the person at your place. अब आप जो आपकी जगह दूसरा व्यक्ति जो आपने इमेजिन किया है उसको आप ऐसी समस्या के समय क्या सलाह देंगे वो दीजिए। Now open your eyes and follow the advice of your own. अब आंखें खोलो और उन एडवाइस का, उन सलाह का खुद पालन करो। तो ये स्क्रीन एक्सरसाइज है दोस्तों। Real freedoms of workers according to Helen Keller. Helen Keller के अनुसार जो वर्कर्स थे उनकी रियल फ्रीडम क्या होगी? तो पहला पॉइंट है who are enemies of workers according to Helen Keller. Helen Keller के अनुसार वर्कर्स के शत्रु कौन है? How are the workers befooled by their masters. जो वर्कर्स हैं उनको उनके मालिक द्वारा किस तरह से मूर्ख बनाया जाता है। How do workers work in factories and war. मजदूर फैक्ट्री और युद्ध में कैसे काम करते हैं। What do workers get in return. बदले में वर्कर्स को क्या मिलता है। What is the condition of their children. उनके बच्चों की स्थिति कैसी है। What is the real freedom of for workers. मजदूरों के लिए वास्तविक आजादी क्या है। What basic facilities should workers be provided. मजदूरों को कौन सी बेसिक फैसिलिटी देनी चाहिए। तो according to Helen Keller the masters themselves are the greatest enemies of the workers. जो मालिक हैं ये मजदूरों के सबसे बड़े शत्रु हैं। These intellectuals and politicians would radicalize the workers to fight in war. ये जो इंटेलेक्चुअल बुद्धिमान लोग हैं, जो राजनेता हैं, ये मजदूरों को वॉर में लड़ने के लिए प्रेरित करते हैं। They would tell the workers about the cruelty of workers, so the workers would be fooled again. वो वर्कर्स के बदले एनिमीज लिखना चाहिए यहाँ पे। वो शत्रुओं की जो क्रूएलता है, क्रूरता, उसके बारे में बताएंगे और मजदूरों को दोबारा मूर्ख बनाएंगे। The propaganda of khaki dress and rifle would prove the workers foolish by putting their life in danger for their master. अब ये प्रोपेगेंडा का मतलब होता है प्रचार। ये जो प्रचार होता है इसके बाद क्या होगा, जो मजदूर है खाकी ड्रेस पहनेंगे सैनिकों का, राइफल लेंगे और अपना जीवन मालिकों के लिए खतरे में डाल देंगे। The workers are treated just a little more than the parts of machine. मजदूरों को मशीन के हिस्से से ज्यादा कोई अहमियत नहीं दी जाती है। The workers perform different activities of danger at the risk of their life. अपने जीवन के रिस्क पर वो बहुत सी एक्टिविटीज करते हैं, but in in return workers got nothing more than poverty, taxes, rents, unreasonable wages. मजदूर मजदूरों को क्या मिलता है? गरीबी, टैक्स भरने पड़ते हैं, रेंट किराया भरना पड़ता है, और जो वेजेस यानी जो वेतन है वो अनरीजनेबल होता है, उनकी मेहनत के हिसाब से उनको नहीं मिलता।
यहां पे हमको दोस्तों इसमें लिखना है पे हीड टू, यानी ध्यान देना। टेकन अबेक मतलब टू बी सरप्राइज्ड, आश्चर्यचकित हो जाना। स्टबर्न यानी जिद्दी, लिख देता हूं मैं। और रिवेट, रिवेट यानी किसी जगह पर जकड़ देना। The nature by the nature scientist was taken aback, यहां पे आएगा taken aback. So in the beginning he did not pay heed to remarks of his assistant. उन्होंने अपने असिस्टेंट के जो रिमार्क्स उस पर ध्यान नहीं दिया। But when he witness the incident he was, यहां टेकन अबेक आना चाहिए। अब यहां पे उसे आश्चर्य हुआ, यानी यहां पे आएगा स्टबन, स्टबन आना चाहिए। ओके, यानी नेचर वाइज जो साइंटिस्ट के साथ जिद्दी था, इसलिए उसने जो असिस्टेंट थी उसकी टिप्पणियों पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन जब उसने इस इंसिडेंट को देखा तो उसको काफी आश्चर्य हुआ। रिवेटेड, ये टेकन अब एक ज्यादा बेटर है, रिवेटेड लिख दीजिए। ओके, वांदा नहीं। अब, अब ये हमारा सेक्शन सी है। Early in the autumn of 1984 my mother began writing the story of her life. Autumn का मतलब समझिए, ऑटम मतलब होता है पतझड़ और स्प्रिंग का मतलब होता है वसंत, ये ऋतुएं हैं। तो पतझड़ में मेरी माता ने अपने जीवन की कहानी लिखना शुरू किया। She was energetic women woman in her seventies. 70 वर्ष की आयु के में भी वो एनर्जेटिक, ऊर्जापूर्ण थी। It was her desire to put down her thoughts and memories in her my book. उनकी इच्छा थी कि वो अपने विचार और यादों को एक बुक लिख रही थी जिसमें my book उसमें डालना लिखना चाहती थी। Once she came for dinner and told me that she had to work on her book. एक बार वो डिनर पे आई और कहा कि वो अपनी बुक पर काम कर रही थी। I laughed and asked her where the fire was. मैंने पूछा कि भाई आग कहाँ है, उत्साह कहाँ है आपके? The fire was inside her. वो जो आग, जो ऊर्जा थी, जो उष्मा थी, वो उनके अंदर थी। She finished her book in early December. दिसंबर में उन्होंने अपनी बुक पूरी कर दी। 3 days after Christmas her cancer was discovered and 3 months later she was died. Christmas के 3 दिन बाद उनका जो कैंसर था डिटेक्ट हुआ और 3 महीने बाद उनकी मृत्यु हो गई। The narrator's mother began writing the story of her own life.
खुद के जीवन की कहानी वो लिखने लगी। Why did the narrator's mother develop the habit of writing? लेखिका की जो लेखक की जो मदर थी उन्होंने लिखने की हैबिट्स क्यों डेवलप करी? तो the narrator's mother develop the habit of writing because it was her desire to put down her thoughts and memories in her my book. क्योंकि उनकी इच्छा थी कि अपने विचार और यादों को इस बुक में लिखे। What disease was detected in the detected to the narrator's mother? यानी लेखिका लेखक की जो माता थी उनमें कौन सी बीमारी डिटेक्ट हुई थी? तो इट वाज कैंसर। तो the what के बदले लिखो the disease cancer was detected to the narrator's mother. Next है, one afternoon while writing for husband to finish a business meeting, एक दोपहर को वो अपने हस्बैंड का इंतजार कर रही थी कि वो बिजनेस मीटिंग पूरा करें। Mansi toured an art museum. Mansi एक आर्ट म्यूजियम में गई। She was looking forward to a quiet view of the masterpiece. वो एक मास्टरपीस को देख रही थी। A young couple viewing the paintings ahead of her chatter non stop between themselves. उनके आगे एक यंग कपल था, एक जोड़ा था जो लगातार चेटर कर रहा। चेटर मतलब टू टॉक, बातें करना। She observed them a moment and found the lady only talking all the time. उसने एक क्षण के लिए उसको देखा कि जो लेडी थी वो वही लगातार बोले जा रही थी। Mansi thought of the man and admired his patience for tolerating her constant parade of word. Mansi ने उस आदमी की प्रशंसा की कि उसकी जो पैसेंस, धीरज और सहन शक्ति की, जो उस सब उनके उसके उस महिला के शब्दों को लगातार सुने जा रहा था। What what place did Mansi visit? Mansi किस जगह पे गई थी? तो आर्ट म्यूजियम। तो Mansi visited art museum. Why did Mansi admire the man? Mansi ने आदमी को एडमायर क्यों किया? तो Mansi admire the man for his patience for tolerating the her constant parade of words. तो देखिए, Mansi admire the man's patience for tolerating the ladies constant words parade of words. आप ध्यान से पढ़ेंगे। और दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही गोल्डन एडवाइस दूंगा कि ये जो कंप्रीहेंशन होते हैं इनके उत्तर लिखने से पहले सबसे पहले प्रश्नों को पढ़े, सबसे पहले प्रश्नों को पढ़े, उसके बाद पैराग्राफ पढ़े। तो ऐसा करने से आपको मालूम पड़ेगा कि आपको पढ़ना क्या है, बराबर। और जो उत्तर है आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा, फिर आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। Okay, read the following passage and write its summary, suggest a suitable title for it. ये पैसेज को पढ़ करके आपको इसकी जो समरी है लिखना है। समरी यानी वन थर्ड जो हम कर देते, एक तिहाई हिस्सा वो वाला करना है, उसको एक टाइटल देना है। तो ये आप कब कर सकते हैं, इसमें आप जो आपको व्यर्थ का लगे उसको आप निकाल सकते हैं, दो तीन वाक्यों को जोड़ के एक वाक्य बना सकते हैं, इस तरह से आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये आप कब कर सकते हो जब आपको पूरा थीम इसकी क्लियर हो। तो in an attempt to block my shot my opponent challenge me in mid air. तो मेरे शॉट को रोकने के लिए जो मेरा अपोनेंट था, प्रतिद्वंदी, उसने मुझे मिड एयर हवा में ही चैलेंज किया। But instead of heading the ball her body slammed into mine leaving me unconscious in the middle of the field. और इंस्टेड बॉल की ओर जाने के बदले उसका जो शरीर था मेरे शरीर से टकराया और मैं अनकॉन्शियस हो गया। अनकॉन्शियस है बेहोश हो गया मैदान के बीच में। My teammate shouted cries of victory and horror at the same time. उसी समय जो मेरे टीममेट्स थे उनको जीत का और डर का दोनों तरह की आवाजें उन्होंने की। डर इस बात, हॉरर, भय इस बात का था कि मैं बेहोश हो गया था और वो जीत गए थे, इसकी खुशी भी थी। When I regained consciousness, I found myself in a hospital bed surrounded by family, friends and teammates. तो जब मुझे कॉन्शियसनेस यानी होश आया तो मैंने पाया कि मैं हॉस्पिटल बेड पे था, मेरे चारों मेरी फैमिली, फ्रेंड्स और टीम के लोग थे। Also at my side were doctors, determiners of my future. मेरे बाजू में थे डॉक्टर जो मेरा भविष्य निश्चित करने वाले थे। The doctors told me that I would have to undergo an extremely rare surgery. Doctor ने मुझे कहा कि मुझे एक रेयर, रेयर यानी बहुत ही दुर्लभ प्रकार की, जो बहुत कम होती है, ऐसी सर्जरी में से जाना होगा, गुजरना होगा। This type of surgery had only been performed a limited number of time with a mere 50% success rate. ऐसी सर्जरी बहुत कम होती है और उसमें सफलता का चांस होता है मात्र 50%। After some thinking, I decided to undergo the surgery, knowing that my many, many challenges would await me. कुछ सोचने के बाद मैं इस सर्जरी में गया, मुझे लगा कि बहुत सी चैलेंज मेरा वेट कर रही होगी। Would I be able to finish my studies? क्या मैं अपनी पढ़ाई पूरी कर पाऊंगा? What effect would I have on my social life? मेरी सोशल लाइफ पे क्या प्रभाव पड़ेगा? What effect would I have on my grades? मेरे ग्रेड्स पे क्या प्रभाव पड़ेगा? These questions circled my head unfortunately. दुर्भाग्य से ये प्रश्न मेरे दिमाग में मंडरा रहे थे। Only time would provide answer, और समय ही इनके उत्तर देगा। तो अब दोस्तों इसकी समरी बता रहा हूं मैं। तो यहां पे देखिए मैन क्या हुआ था कि लेखक जो था उसको खेलते समय चोट लगी, हॉस्पिटल में गया और उसके चिंता के विषय थे उसका भविष्य। हाँ, तो देखिए दोस्तों यहां मैं वीडियो पूरा कर रहा हूं और जो सेकंड पार्ट है उसको थोड़ी थोड़ी देर उसको भी मैं अपलोड करूंगा, वो भी आप लोग देखिएगा। Thank you very much friends, have a very nice day.